हेलो एब्रीवन वेलकम बैक विद न्यू व्लॉग कैसे हो आप सब लोग आए होप सब अच्छे होगे गुड मॉर्निंग रादे रादे तो गाइस आज का जो व्लॉग है वो स्टार्ट हो रहा है सुबह के नौ बजे और अभी मैं किचन में जो है अपना काम करने के लिए आ गई हूं आयान तो जा चुका है स्कूल अपना जो डेली वाला रूटीन है वो स्टार्ट हो चुका है छुट्टियां हो गई है खतम और आयान जा चुका है स्कूल उसके पापा उपर सो रहे हैं सो तो नहीं रहे होंगे I think ready हो रहे होंगे क्यूंकि मैं वाक करके आई थ तो उसके बाद आके मैं गई थी उपर वॉक करके आने के बाद तो देखा दो उस टाइम वो वाश्रूम में थे तो अभी नहाद हो रहे होंगे आने वाले होंगे नीचे और फिलाल जो है किचन का काम थोड़ा सा ही बचा है क्यूंकि अमन चले जाते ना सुबह सुबह और स्टार्ट कर दी तो गाए की है फिर मैं ब्रिक्फास्ट के लिए शायद पराठे बराठे बनाऊंगी अमन के लिए और लंच की रोटी उनके लंच के लिए सीटी डाल बन रही है इसमें दाल का चौक रखा हुए और इधर बन चुकी है बिंडी तो बिंडी सबजी बन का है अल्मोस्ट सारे काम खतम होने पे हैं तो फिर अब इनको कर लेते हैं और फिर मिलते हैं आप लोगों से थोड़ी देर में अमन तो चले गए हैं ऑफिस और आज सुबह सुबह है ना ऐसी ट्रेजिडी हो गई है मेर को जिससे बहुत ज़दा डर लगता है ना जो लोग अगर उपर उपर गिर गई या जैसे दिया ना तो मुझे बड़ा अजीब सा लगता है तो क्या है कि पीछे वाले रूम में आपको अगर यहां से दिखा हूँ तो पीछे अंदेरा दिख रहा हूँ और गेट का रूम बंद कर दिया मैंने कि इदर ना आ जाए पीछे वाल गुसी यहां से वाला जो गेट है यहां से घुसी देखा इसके बगलवल दिवार पर इतनी मोटी चिपकली और इतनी बड़ी मैंने का भाई हो गया का मैं इसलिए घर जाना रुकना नी चाहती अपने घर जाके तो मुझे पता है पीछे से ना इतो वापता आगे सारा काम पूरा समेटो पूरा घर फिला देते हैं पूरा घर और पीछा ले रूम का मुझे यह भी पता है कि मेड भी ध्यान ने देती तो चिपकली घुसा ही घुसा देती है 100% क्योंकि पीछे वाशिंग मशीन के पास रहती है चिपकली अब जब मैं रहती हु ना तो मैं गेट बं अब यहां पर आगे मैंने अपने इस रूम का काम तो सारा खतम कर लिया अब देखो तावल यही सूख रहे है यह बाहर सुखा क्याने पीछे सुखाती हु मैं है और इधर देखो इधन दे कपड़े रखे हुए यह भी मुझे पीछे डाल क्याने मुझे मशीन लगानी थी अब कुछ भी नहीं पा रहा है तो मैं नीचे मम्मी को पोल के आई हूँ कि आप आजाओ अपना काम करके नाने गई है मम्मी शायल मैं आजाओ आजाओ जाला ज़ाडने की लंबी सी स्टिक होती है वो ले कि आ ना फॉल सिलिंग में मारें उसको निकालेंगे बाहर नहीं त पर जिसको लगता है उसको लगता ही है मुझे बहुत ज़्यादा लगता है और मैं देखा है लड़कियों कुछ जादा तर शिफकली से लगता है और कुछ भी आजए को अपने अब कर देंगे मुझे कोई बढ़ नहीं नहीं भी बाहर निकल देना वाज आजाए बस बहर गई या आसमान निगल या समझी नहीं आई मैं देखी वो घुस्ती फॉल सीलिंग में अब ममी ने फॉल सीलिंग पूरी ज़ाड के देख ली कहीं नहीं दिख री हो अब मैं तो वो कमरे का गेट बंद करके और उसमें लगाया ही मैट लगाया ही वहाँ पे एक गंटा हो गया कि वो अंदर ना गुशे तो अंदर ने गुश सकती तो बहर कैसे निकल जाएगी वो मुझे तो पक्का बता है वो है घर के अंदर ही अब वो उसी कमरे में रहे जाए मुझे कोई दिक्कत देए इस कमरे में नहारी चाहिए गैस इतनी देर से लड़का टीवी देख रह था तब से एक बार नहीं रोया एक बार भी और जैसे ये होंबग लेके बैठता है बुक्स लेके बैठता है इसका रोना निकल जाता है क्यों भई तेर से पूछ रही हुँ मैं कर रहा हुँ अच्छा अभी बताऊंगी दूसरी नोटबुक का करऊंगी तब ओवर एक्टिंग करके दिखा रहे हो ऐन ऐसे काम नहीं चलेगा बेटा अगर पढ़ाई नहीं करोगे तो बिल्कुल काम नहीं चलेगा पढ़ाई तो करनी पढ़ेगी मैस मैस को तो आप अपना फेवरेट आपको लगता है कि बस यही लाइफ होती है पूरे दिन आओ टीवी देखो खेलो और हो गया खतम यह ना यह तो लगता ही नहीं कि पढ़ाई भी करनी होती है चलो दूसरी नोटबुक निकालो हो गया इसका तो गाईज इवनिंग हो गई है और आगए है वापस किचन में अपना काम करने के लिए दिन में मैं सो गई थी इसले कुछ भी शूट नहीं करा दिन में आयान जब तक आया तब तक मैं सो रही थी फिर आयान आ गया तो आप लोग को दिखा दिया हो क्या कर रहा है फिलाल म क्या है बना रही है ऌज बन रही है डिननर में कडी और अधर रखे है चावल कर देब रहे है और अजन को दिखाते हूं की घटना क्या वूमबग करना पड़ pointer ओड़ान है तो खूश है दिखाते हूं अब तो तो हैप्पी है ना हां तो बे शक मेला ले लेगिन अब तो त इतने बिजी रहते हैं और तू पढ़ता नहीं है पापा इतने बजी रहते हैं इतनी मेंट करके पैशे कमाके लाते हैं और फिर भी तू पढ़ता नहीं है आ là कर Megayo because को पूरे दिन बस यह सब नो टंकियों कर वाल वाइस लड़के से पढ़ाई मत करवाओ एक्टिंग कर रहे हैं मत करवाओ फिर क्या करेगा पढ़ेगा नहीं तो फायर इंजन चलाएगा वह भी बेटा भी न पढ़ाई के वहाँ भी नौकरी नहीं मिलेगी वहाँ भी 10-12 चाहिए होती है ठीक है तो 12 पढ़ेगा तो 10 तो पढ़नी पढ़ेगी ये क्या बात हुई देख इसलिए कहती हूँ पढ़ना चले तुझे ये भी नहीं पता 12 पहले आता है कि 10 पहले आता है फर्स्ट क्लास में हो गया है और अब या आप ने कहा मैं 12 पढ़ लूँगा 10 नहीं पढ़ूँगा सब कहते चाना कि एक पूर शिंपढ़ लोस है जो मेरा भाई हो तो 15 को पहले 15 कहते थे कॉलिज गया तो 15 पढ़ लिया और तू बारा भी नी पढ़ रहा बेशरम तो गाइस मुझे ना आप लोगों से कुछ जरूरी बात करनी थी आप लोगों से क्या करनी थी मतलब बेसिकली क्या है कि एक कमेंट आ रखा था कल वाले व्लॉग पे यानि कि उनके हिसाब से उन्होंने परसो वाले पे किया था मेरे साब से वो कल था तो वो कमेंट क्या रखा था जो पिछला व्लॉग है उसमें आप लोगों देखा होगा कि मम्मी जो है मेरी मम्मी मैं अपन ने अपनी सोच होती है जिसने कमेंट किया है उसकी वी अपनी सोच है पर मैं फिर बिए ज謝ना चाहती हूँ उन्होंने विलॉक के चककर में आपको फोकर जाया kick के चखकर में करें कि व्लॉग बन रहा है इस चखकर में हम कुछ कर रहा हैं या करवा रहे हैं किसी से भी घर में चाए वो मम्मी हो, चाए वो पापा हो चाए वो नित्टू, राहुल, अमन, मेरे सास, ससुर, कोई भी हो मेरी family हो कोई भी कहीं भी मतलब यहां की family लगा लो या वहां की family लगा लो कोई भी हो किसी से भी कोई भी चीज सिरफ video के लिए नहीं करवाई जाती जो चीजे हम naturally daily routine में अपनी करते हैं वही चीजे capture करके आप लोगों को दिखाते हैं पहली चीज दूसरी चीज मेरी मम्मी की या फिर मेरी सास की इतनी age चाए वो कितनी भी age है चाए उनकी age कम है चाए उनकी age जाता है उन दोनों का मानना यह है कि जब तक हमारे हाथ पर चलेंगे हम लोग काम करेंगे क्योंकि अगर हम एक बार बैठ गए तो फिर आदमी जो है वो जुड़ने लग जाता है जुड़ना in the sense उनका कहने का मतलब यह है कि फिर जो है आदमी उस हिसाब से काम नहीं कर पाता बोडी जो है उस तरीके से वर्क नहीं कर पाती तो जितनी एज हमारी है जब तक हमारे हाथ पर चलेंगे हम काम करेंगे पहली चीज दूसरी चीज यह थी कि मेरी मम्मी अगर मुझे बना के खिला रही है पराठे तो भई वो मेरा सौभागय है कि मेरी मा मुझे बना के अभी तक खिला पा रही है भगवान ने उनको अभी तक ऐसा रखा हुए कि वो बना के खिला सकती है खिलाने को मेरे को नीतु बना के खिला सकती थी और वो खिलाती भी है पर मम्मी उस टाइम पर बना रही थी तो मैंने गा मम्मी आप बना दो वही चीज पूर व लोग में कप्चर कर लिया और यह यहाँ कि काम मुपनी भी करती सहनु है में में थिन तो बराबर काम करनी तो भाइसे सब्सक्रा देती है मैं हा एक हिर्ट बना देता है क Savannah थे जान चालान के लोटता है तो इसमें कुछ गलत नहीं है मतलब अगर जब तक उनके हाथ पर चल रहे हैं तब तक ठीक है जब नहीं चलेंगे और हम जबरदस्ती करवाएंगे वो एक अलग चीज है अगर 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 आप लोग एसे कमेंटस करते हो आप ये सयां कि अगर उस दुनिया सब्सेशक चाहिं perfect कोई किसी सरे ज़लता है आप ये लोग इतने कुछय की रह रहु आते हैं करते हैं in इंस्टाग्राम पे बहुत सारे कमेंट्स ऐसे आते हैं जिनको मैं इंग्नॉर कर देती हूं मैं सोचते हूं ठीक है ना सब की अपनी सोच है सब अपने इसाब से सोचते हैं जो हमें ठीक लगता है वह हम करते हो और आप लोगों को दिखाते भी हैं तो अगर मम्मी थोड़ी करती हैं किसी की भी मैं अपनी दोनों मम्मी की बात नहीं करती है किसी की भी मम्मी की बात कर रहे हूं क्योंकि मैं जो है ना हाथ दुखने लग गया मैं इंस्टाग्राम पे भी देखती हूं बहुत सारी वीडियो शॉट्स ऐसे आते हैं जिनमें अगर किसी की सास किसी अप करेगा। आप किसी सास-बहु की अपस में बनती है। अगर इस है इस ढ़ल मेरा नहीं की कर देखता है। और गाउं में तो ना आप लोगों ने देखा नहीं है, मतलब जो गाउं में रहते होंगे उनको पता होगा, बट मैंने देखा है, अभी भी मेरे ससुराल में वहाँ पे गाउं में, जितनी भी मेरी चाचीत आई है, मतलब कि अमन की जितनी भी चाचीत आई है, उनकी एच्चे कितनी भी हो अपनी भूगों के साथ बराबर काम करवाती है क्यों? क्योंकि उनको लगता है कि अगर वो काम करती रहेंगी तो हाथ पर चलते रहेंगे और अगर काम नहीं करेंगी बैठ जाएंगी तो वो जोड़ जाएंगी फिर वो नहीं कर पाएंगी आगे और अपनी बॉड़ी को ठीक रखने के लिए फिजिकल मुवमेंट बहुत ज़रूरी है और अगर उससे भवोगी हेल्प होती है तो वो भी बहुत अच्छी चीज़ ह तो गाइस मैं है न कभी भी ऐसे कमेंट के रिप्लाइए नहीं करती बट आज मुझे लगा कि कमेंट के रिप्लाइए देना बहुत ज़रूरी है क्यूंकि ऐसे में क्यों होता है ना लोग फॉर ग्रेंटे लेन लग जाते हैं कि तुम इनको कुछ भी कमेंट करो और यह बड़ी बात नहीं है तो बस मुझे यही बात करनी थी आप लोगों से आप मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में और जो कुछ भी मैंने कहा उसमें अगर मैंने कुछ गलत कहा हो तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना अदर्वास मुझे तो लगता है सबका अच्छा लगा हो तो लाइक करना शेर करना और में चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस किये बिना बिल्कुल भी मच जाना बाबाई टेक केर